नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Study with Gyan Prakash में। देखिए, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती कटा मैटर पर आज की सुनवाई यानी कि 22 अक्टूबर 2019 की सुनवाई कंप्लीट हो गई है और इस वीडियो में हम जानेंगे कि आज कोर्ट में क्या हुआ। तो दोस्तों, आज की सुनवाई सवा दो बजे से लगभग शुरू हुई थी और उसके बाद कोर्ट के बंद होने तक ये जो सुनवाई थी वो चलती रही। हालांकि सुनवाई में 2018 अड़सठ हज़ार पाँच सौ की जो शिक्षक भर्ती है उसमें और उनहत्तर हज़ार की जो शिक्षक भर्ती है इसमें डिफ्रेंशिएट करने की कोशिश भी की गई। दोनों के जो अलग अलग तथ्य हैं उसको भी रखा गया। साथ ही साथ ये भी कहा गया कि सिंगल बेंच ने 2018 अड़सठ हज़ार पाँच सौ की भर्ती और 2019 में उनहत्तर हज़ार की भर्ती जो कि सर्वथा भिन्न है, उसके विज्ञापन को एक ही कैसे मान लिया और एक नियम दोनों में कैसे लागू कर दिया, ये सारी बातें कही गई सीनियर एडवोकेट अनिल तिवारी जी के द्वारा। और ये भी कहा गया कि सिंगल बेंच में इमोशनल कार्ड खेलकर हमारे याचियों के विपक्षियों ने गुमराह करके भारांक के साथ कम पासिंग मार्क भी मांग लिया था। सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर ऐसा नहीं है। सिंगल बेंच में beyond the demand of writ petition कैसे फैसला नहीं दे सकती है, 40-45 का फैसला डिमांड नहीं था। तो ये सारी चीज़ें कही गई और इसी के साथ ये बात भी बताई गई कि यहाँ पर जो शिक्षक भर्ती चल रही है वर्तमान में उनहत्तर हज़ार, वो शिक्षक भर्ती अड़सठ हज़ार पाँच सौ की शिक्षक भर्ती से इस मायने में भी भिन्न है क्योंकि इसमें बीएड जो है वो शामिल रहा है। हालांकि ये बातें जो पिछली तारीख थी उसमें भी रखी गई थी, ठीक है। तो दोस्तों, इस प्रकार से पंकज सर को भी सारे पॉइंट तो कई बार रिपीट होने से याद हो गए होंगे। अड़सठ हज़ार पाँच सौ परीक्षा ओ एम आर सीट पर नहीं थी, यह सब्जेक्टिव परीक्षा थी, उनहत्तर हज़ार बहुविकल्पीय है, ये सारी बातें कही गई। और इसी के साथ लगभग कुल मिला के अगर देखें तो लगभग सवा चार बजे तक बहस चलती रही। और बीएड के बचाव में बहस करते हुए ये भी कहा गया कि बीएड को शामिल करने के कारण अगर कटाव बढ़ाया गया ऐसा लोग मान रहे हैं तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। सरकार ने यह भी कहा है कि तुम सब लोग 90 97 को क्रॉस करो, सबको 25% का भारांक देंगे। तिवारी सर ने कहा कि मतलब यहाँ पर किसी को भेदभाव के आधार पर कट ऑफ नहीं लगाया गया है। ये नहीं कहा गया कि 90 97 का कट ऑफ लगा के शिक्षा मित्रों को बाहर करने का सरकार का उद्देश्य है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं कहा गया। ये कहा गया कि कट ऑफ लगाया गया है मात्र इसलिए क्योंकि परीक्षार्थी अधिक थे और हमें एक क्वालिटी टाइप टीचर चाहिए थे, इसलिए कट ऑफ अधिक लगाई गई है। ये सारी बातें यहाँ पर बताई गई हैं। आनंद कुमार के केस में जो दिया है उसके बारे में भी चर्चा हुई है। और फिलहाल आपको बता दें कि यहाँ पर जो भी अपडेट है उसके अकॉर्डिंग ये है कि अब यहाँ पर जो अगली तारीख है वो 6 नवंबर लगा दी गई है, यानी कि अब जो अगली सुनवाई होगी वो 6 नवंबर को सवा दो बजे से शुरू होगी। तो दोस्तों, इस प्रकार से अगर देखा जाए तो आज कुल मिला के अनिल तिवारी जी का सबमिशन पूरा हुआ। विपक्ष से उपेंद्र मित्रा, उपेंद्र मिश्रा जी अगली डेट को बहस करेंगे और अगली डेट पर उपेंद्र मिश्रा जी का नंबर आएगा, मतलब वो अपने पक्ष को रखेंगे। तो ये सारी चीज़ें हैं और अब जो अगली डेट है वो छः नवंबर लगा दी गई है। आपको बता दें कि अगर लगातार सुनवाई हो तो ये पूरा मैटर चार पांच सुनवाइयों में क्लियर हो सकता है, ऑर्डर रिजर्व हो सकता है, लेकिन बशर्ते कि सुनवाई लगातार चले या कम जो गैप होता है बीच में, इतना गैप न दिया जाए। तो दोस्तों ये है आज की अपडेट। अगली तारीख लगी है छः नवंबर और ये सारी अपडेट देकर मैं आप लोगों से बोलूँगा कि आप लोग उम्मीद बनाए रखिए, क्योंकि आशा से आकाश थमा है। जय हिंद, जय भारत।